Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं State Bank of India SBI का। अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं क्लर्क पोस्ट के लिए और आपको फॉर्म में Thumb Impression और Hand Writing Declaration upload करने में दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, कैसे आपको Hand Writing Declaration upload करना है, कैसे आपको लेफ्ट Thumb Impression upload करना है, आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा, जिससे आप मिस्टेक फ्री फॉर्म में Thumb Impression और Hand Writing Declaration upload कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा, साथ में आपको Hand Writing Declaration और यहाँ पे Thumb Impression को कैसे रिसाइज करना है वो भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। सैंपल आपको कैसे यहाँ पे Hand Writing Declaration लिखना है वो भी आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करेंगे और आपको गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ से आपको क्या करना है, गाइडलाइन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे आप डाउनलोड करेंगे तो आपको इस प्रकार का जो इंटरफेस होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप देखेंगे तो आपका जो Hand Writing Declaration होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि आपको यही फॉलो करना है, आपका जो Hand Writing Declaration होता है आपका यही होना चाहिए। आपको कुछ भी Hand Writing Declaration upload नहीं करना है, यहाँ पे जो दिया गया है यही Hand Writing Declaration आपको अपलोड करना है। अब अपलोड कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, एक आपको ए फोर साइज़ का वाइट जो पेपर होता है वो आपको ले लेना है। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे आई के बाद क्या करना है, यहाँ पे आपका जो नाम होता है, नेम ऑफ the यहाँ पे कैंडिडेट में आप अपना नाम होता है वो यहाँ पे आपको दे देना है। Then आपको जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होता है यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। Then आपको इसको कॉपी कर देना है यहाँ से यहाँ तक। स्वयं के द्वारा कॉपी करना है, किसी और के द्वारा कॉपी नहीं करवाना है। मतलब कि आपको यहाँ पे स्वयं के द्वारा इसको आपको यहाँ पे लिख लेना है एक पेपर में और किसी और के द्वारा आपको यहाँ पे नहीं लिखवाना है, स्वयं के द्वारा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपको कैसे अपलोड करना है वो भी आपको यहाँ पे दिया गया है। तो लेफ्ट Thumb Impression यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट Thumb Impression यहाँ पे आपको कैसे अपलोड करना है। सबसे पहले आपको व्हाइट पेपर लेना है, इसमें आपको लेफ्ट Thumb Impression कर लेना है और आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। लेफ्ट Thumb Impression साइज दिया गया है यहाँ पे 240 और 240 के बीच में आपका होना चाहिए, यह 300 और 300 के बीच में इसका विड्थ और हाइट होना चाहिए। फाइल का जो साइज होता है वो आपका यहाँ पे 20 के बी से 50 के बी के बीच में होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपको लेफ्ट थंब ही करना है, राइट थंब आपका नहीं करना है। लेफ्ट थंब जो रहता है वो आपको क्या करना है, ए फोर साइज़ का जो पेपर होता है उसमें आपको थंब कर लेना है, लेफ्ट थंब कर लेना है। Then आपको उसी को क्या करना है, रिसाइज करना है क्रॉप करके। अब चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसका जो सैंपल होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ और रिसाइज करके भी दिखाता हूँ कि आपको कैसे रिसाइज करना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ पे इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे क्योंकि आपको इसी को लिखना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे आपको यहाँ पे इसको स्क्रीनशॉट लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे मैं आ, कुछ देर के लिए यहाँ पे मैं पॉज कर लेना है वीडियो को और क्या करना है आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना है क्योंकि आपको इसी को लिखना है तो आप इसी को क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। मैं जो सैंपल बताऊँगा उसको आप नहीं लिखेंगे, इसी को आपको क्या करना है लिख लेना है। सैंपल में क्या होता है कि वहाँ पर मैं स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक कर दिया हूँ तो आप उसको नहीं लिखेंगे। आपको यहाँ पर इसका जो दिया गया यहाँ पे Writing Declaration जो अच्छे तरह से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, इसी को क्या करना है आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना है और आपको इसी को क्या करना है आपको यहाँ पे वाइट पेपर में लिख लेना है। मैं आपको बस बता दे रहा हूँ कि सैंपल के रूप में कि कैसे आपको लिखना है। तो गाइस ये है हमारा लेफ्ट Thumb Impression, देख सकते हैं यहाँ पे। मैंने यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ा मेरा अच्छा नहीं है तो यहाँ पे मैं जैसे तैसे यहाँ पे लिख दिया हूँ आप लोगों को बताने के लिए सैंपल के रूप में। आपको क्या करना है, कुछ इस टाइप से क्या करना है आपको यहाँ पे आपको लिख लेना है। आपका जो भी यहाँ पे Written Declaration होता है वो आपको इसी टाइप से लिखना है। सबसे पहले आई के लिखना है, आई के बाद आपका जो नाम होता है वो नाम लिखेंगे। DOB आपको यहाँ पे लिख लेना है, आपका डेट ऑफ बर्थ, और आपको क्या करना है यहाँ पे इसको एज it is आपको यहाँ पे कॉपी कर देना है। किसी और के द्वारा आपको कॉपी नहीं करना है, आपका जैसे भी आपका जो स्पेलिंग होता है वैसे ही आपको क्या करना है लिख लेना है। किसी और के द्वारा, जैसे कि अगर आपका स्पेलिंग अच्छा नहीं है तो आप किसी और के द्वारा लिखवा लिए, ऐसे आपको बिल्कुल भी नहीं करना है गाइस। आपको स्वयं के द्वारा क्या करना है आपको इसको लिख लेना है। इस प्रकार वाइट पेपर लेना है और इसी में आपको क्या करना है लिख लेना है। अब चलिए फ्रेंड्स, मैं इसको आपको रिसाइज करके दिखाता हूँ। जो हमारा लेफ्ट Thumb Impression होता है, Written Declaration होता है, इसको हम रिसाइज कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमको लेफ्ट Thumb Impression और Written Declaration को रिसाइज करने के लिए हमको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। फोटो रिसाइजर यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है या आप किसी भी अदर ऐप का यूज़ करके आप रिसाइज कर सकते हैं। मैं आपको सैंपल के रूप में बता दे रहा हूँ कि आपको ऐसे रिसाइज करना है। अगर आप इस वाले एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी अदर एप्लीकेशन का भी यूज़ करके आप रिसाइज कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं इस वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। फ्री वर्जन है, इसके लिए आपको कोई भी फीस वगैरह पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं। सबसे पहले आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे फोटो को, तो जो भी आपका लेफ्ट Thumb Impression होता है और आपका जो Written Declaration होता है वो आपको क्या करना है सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं आ, मेरा जो यहाँ पे जो Written Declaration होता है वो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस प्रकार आपको क्या करना है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब देखिए गाइस, यहाँ पे आपको सबसे पहले रिसाइज टूल में आ जाना है। सिंपल यहाँ पे रिसाइज में आपको क्लिक कर देना है, then आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपका बीस के बी से पचास के बी के बीच में होना चाहिए। तो आपको क्या करना है यहाँ पे आपको फाइल साइज में आ जाना है, then आपको यहाँ पे कस्टम में क्लिक करके आपको क्या करना है यहाँ पे आपको 20 के बी से 50 के बी के बीच में आपको कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं 50 के बी में कन्वर्ट कर लेता हूँ। 50 के बी से आपको ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि अगर 50 के बी से अगर आप ज़्यादा करते हैं तो आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपका अपलोड नहीं हो।
ये है इंडिया के पुराने इन्वेस्टिंग की।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो देख सकते हैं यहाँ पे उनचास के बी में यहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है, जो कि यहाँ पे परफेक्ट है। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको सेव कर लेना है गैलरी में।
ऐसे ही क्या करना है, आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो भी आपको यहाँ पे क्या करना है, रिसाइज कर लेना है। Write Declaration यहाँ पे हमने रिसाइज कर चुके हैं। ऐसे ही आपको क्या करना है, आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस प्रकार। और इसको भी क्या करना है, आपको पचास के बी में आपको कन्वर्ट कर लेना है या उससे कम के बी में। तो यहाँ पे मेरा ऑटोमेटिक पहले से यहाँ पे पचास के बी में कन्वर्ट है, फिर भी मैं आप लोगों को बताने के लिए यहाँ पे मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे रिसाइज में आना है, then आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको फाइल साइज में आ जाना है, then यहाँ पे आपको आपको कस्टम में क्लिक करके सिंपली आप यहाँ पे रिसाइज कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 240 और 240 के बीच में बोला गया है कन्वर्ट करने आपका लेफ्ट Thumb Impression को। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे रिसाइज में आना है, then आपको ऊपर के स्क्रॉल करते जाना है, यहाँ पे रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आ जाना है, यहाँ पे कस्टम में क्लिक कर देना है, then आपको यहाँ पे 240 और 240 यहाँ पे आपको टाइप कर देना है कुछ इस प्रकार। जैसे यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ 240 और फाइल का जो साइज होता है वो आपको 50 के बी से ज़्यादा नहीं रखना है और इसका विड्थ और हाइट आपको यहाँ पे सही सही से सेट कर लेना है 240 और 240 के बीच में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सेट होने के बाद सिंपल यहाँ पे आप क्या करेंगे, आपको केबी में टिक करना है, then आपको यहाँ पे नीचे ओके का बटन देखने को मिल जाएगा, ओके में आपको क्लिक कर देना है। ये जो होता है इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका जो होता है यहाँ पे लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपको यहाँ पे रिसाइज हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको सेव कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे गाइडलाइन बोला गया है वैसे ही आपको क्या करना है, यहाँ पे रिसाइज करना। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे यहाँ पे गाइडलाइन यहाँ पे दिया गया है वैसे ही हमने फोटोग्राफ लेफ्ट Thumb Impression और हमारा जो Written Declaration होता है वो हमने यहाँ पे रिसाइज कर लिया है। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को अपलोड करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे लेफ्ट Thumb Impression अपलोड करके दिखाता हूँ। जिस फाइल में क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है इस प्रकार आवाज़ आएगा। सिंपली ओके में क्लिक करके आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करेंगे तो आप यहाँ पे प्रीव्यू देख पाएंगे। ऐसे ही क्या करना है आपको यहाँ पे आपका जो Written Declaration होता है वो भी आपको सेलेक्ट करना है, then आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है आपका जो भी Written Declaration होता है। तो इस प्रकार अगर आपका यहाँ पे फाइल का जो साइज होता है वो आपको देख सकते हैं, यहाँ पे पचास के बी से सौ के बी के बीच में आपको कन्वर्ट करने बोला गया है आपका left thumb Written Declaration. तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे पचास के बी से सौ के बी के बीच में आपको कन्वर्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने वहाँ पे बताया था बीस के बी से पचास के बी के बीच में कन्वर्ट करना था, तो वो हमारा जो ये जो रहता है Thumb Impression वो हमारा क्या करना है, बीस के बी से पचास के बी के बीच में कन्वर्ट करना है। और जो हमारा Written Declaration होता है वो आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है पचास के बी से सौ के बी के बीच में। तो इस प्रकार आपका जो लेफ्ट Thumb Impression होता है वो आपको अपलोड कर देना है। तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आपको बीस के बी से पचास के बी के बीच में कन्वर्ट करना है Written Declaration, पर वो यहाँ पे अपलोड नहीं हो रहा है, वो पचास के बी से सौ के बी के बीच में आपका यहाँ पे अपलोड हो रहा है। तो आपको क्या करना है, पचास के बी से सौ के बी के बीच में आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा गाइस, सिंपल सा यहाँ पे आपका प्रोसेस है। आपको जो मैंने यहाँ पे स्टेप बताया वो स्टेप को फॉलो करके आप यहाँ पे रिसाइज करके अपलोड कर देंगे। फिर भी अगर आपको कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम हो तो मेरे द्वारा भी आप अपलोड करवा सकते हैं लेफ्ट Thumb Impression और Written Declaration. मेरे द्वारा रिसाइज करवाना चाहते हो रिसाइज करवा सकते हो, अपलोड करवाना चाहो तो करवा सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी फीस वगैरह पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, फ्री में आप रिसाइज करवा सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम का आईडी शो हो रहा होगा आपको डिस्प्ले में, वहाँ जाके आप मैसेज कर सकते हैं और मेरे द्वारा अपलोड करवा सकते हैं। तो I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा।
जानकारी पसंद आया होगा इस तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे।